नमस्कार welcome you world affairs. मैं prashant dhawan. Now इतिहास में आप अगर देखो तो शायद rupee one of the oldest currencies in the world है। ऑफिशियली तो वैसे कहते हैं कि पाउंड स्टर्लिंग है दुनिया की सबसे पुरानी ऑफिशियल यूज़ की जाने वाली करेंसी, मगर Rupee की जो हिस्ट्री है ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज के समय आप अगर देखें तो टोटल आठ देश है दुनिया भर में जो Rupee को यूज करते हैं एज their currency. जिस तरीके से यूएसए का डॉलर है, ऑस्ट्रेलिया का डॉलर है, दोनों की वैल्यू अलग होती है इंटरनेशनल मार्केट में, उसी तरीके से हर कंट्री के Rupee की वैल्यू अलग है। मगर आप देखोगे करेंसी का नाम आपको Rupee मिलेगा, चाहे वो भारत हो, इंडोनेशिया में इसकी स्पेलिंग अलग होती है, ये लोग रुपया कहते हैं, मालदीव्स में रुपया कहते हैं, ओरिजिन इसका Rupee ही है। उसके अलावा मॉरिशस, नेपाल, पाकिस्तान, सेशल्स, श्रीलंका, हर जगह आपको Rupee ही मिलेगा। मगर इतने सारे देश अपनी करेंसी को Rupee क्यों बुलाते हैं, इसकी हिस्ट्री क्या है? Rupee आप अगर देखो अपने आप एक संस्कृत वर्ड से आता है जिसका मतलब होता है सिल्वर कॉइन। मगर इसकी हिस्ट्री को एक्चुअली में समझने के लिए आपको सिक्स सेंचुरी बीसी में जाना होगा। आज से हम बात कर रहे हैं करीब सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ साल पहले। दुनिया भर में कॉइन्स का प्रयोग ट्रेडिंग के लिए, व्यापार के लिए बहुत ही लंबे समय से किया जा रहा है। बताया जाता है कि इनिशियली कॉइन्स का ऑफिशियली यूज किया गया था चाइनीज सिविलाइजेशन में, इंडियन सिविलाइजेशन में, और ऑफ कोर्स जो ग्रीक सभ्यता है वहां पर भी ये लोग सिक्कों का इस्तेमाल करते थे। और यहाँ पे आप देख पाओगे एग्जाम्पल है उस जमाने के इंडियन कॉइन्स की। ये दो कॉइन्स आपको दिखेंगे, एक पे हाथी बना हुआ है, दूसरे पर शेर बना हुआ है। और इनिशियली बहुत से कॉइन स्टोन के थे, मगर बाद में हमने देखा कि मेटल कॉइन्स भी आने लगे इंडिया के छोटे एम्पायर में। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख पाओगे कुरु एम्पायर में इस टाइप के सिक्के थे, काशी में इस टाइप के सिक्के थे, वत्स्या में इस टाइप के सिक्के थे, मगध में इस टाइप के सिक्के थे। और फिर इसी दौरान देखा गया कि मौर्य साम्राज्य का राइज हुआ और आचार्य Chanakya ने अर्थशास्त्र लिखी। अर्थशास्त्र में आचार्य Chanakya ने क्लियरली मेंशन किया था कि देखिए इंडिया में बहुत टाइप ऑफ कॉइन्स आपको मिलेंगे। जो सिल्वर कॉइन्स होते हैं उनको हम कहते हैं रुपया रूपा, जो गोल्ड कॉइन्स हैं इन्हें हम कहते हैं सुवर्ण रूपा, और कॉपर कॉइन्स को ताम्र रूपा कहा जाता है। तो कॉइन्स को यूज करने के मामले में इंडिया एक्चुअली काफी आगे था। हालांकि हमारे सारे कॉइन्स एक शेप के नहीं थे, वहां पे सेम टाइप के सिंबल नहीं थे, काफी जगह बार्टर सिस्टम मतलब के चीजों के बदले चीजों का एक्सचेंज ये काफी कॉमन था, मगर उस वक्त की इकोनॉमी में कॉइन्स का बहुत ज्यादा यूज किया जा रहा था। और आचार्य Chanakya ने तो अपनी किताब में ये भी मेंशन किया है कि कॉइन्स किस तरीके से इशू करने चाहिए, ये कैसे इंश्योर करना चाहिए कि गलत लोग ज्यादा कॉइन्स अपने पास होल्ड ना कर ले। और आचार्य Chanakya का जो ये कंट्रीब्यूशन है करेंसी को लेकर, इकोनॉमिक्स को लेकर, इनकम टैक्स को लेकर, इसको काफी बार आरबीआई ने, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने एक्नॉलेज भी किया है आचार्य Chanakya पर बेस्ड कमेमोरेटिव कॉइन छाप कर। यहाँ पे आप देख पाओगे 2010 का कॉइन है, एक स्पेशल कॉइन जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के कहने पर मिंट किया गया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मौर्य एम्पायर के टाइम के कॉइन्स। ऑफ कोर्स अगेन यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे हर कॉइन का सेम वेट नहीं है, सेम शेप नहीं है, ये प्रॉब्लम परसिस्ट करती रही थी बहुत ही लंबे समय तक। मगर मौर्य साम्राज्य सेंस इतना ज़रा विशाल था तो जो ये यूज़ है इन टाइप के कॉइन्स का, ये साउथ में और कंट्रीज में ऑलमोस्ट हर जगह ही फैल चुका था। इसी दौरान इंडोनेशिया में भी इन लोगों ने सिल्वर कॉइन्स को रुपया बनाना स्टार्ट कर दिया। इसमें ऑफ कोर्स चोला एम्पायर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। ना फिर हम आते हैं सीधा शेर शाह सूरी पर। शेर शाह सूरी मेरे हिसाब से इंडिया की हिस्ट्री में one of the most important emperors थे। इन्होंने दिल्ली में सिर्फ सात साल तक राज किया। मुगल एम्पायर तो आपको पता होगा, बाबर ने शुरू किया, बाबर आया उज्बेकिस्तान से, उसने फिर इंडिया में मुगल एम्पायर स्थापित कर दिया। बाबर मर गया, फिर बाबर का बेटा आया हुमायूं। हुमायूं आराम से राज कर नहीं पाया क्योंकि शेर शाह सूरी ने काफ़ी बार हुमायूं को अटैक किया, हुमायूं को खदेड़ा, और यही वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम था जब शेर शाह ने दिल्ली में बैठकर यूनिफॉर्म कॉइन्स का सिस्टम स्टार्ट कर दिया। हुमायूं जंग हार के अफगानिस्तान के आसपास बैठा था, वेट कर रहा था कि कब शेर शाह सूरी की मौत होगी तो ये फिर से अटैक कर पाएगा दिल्ली पे। मगर उसी दौरान शेर शाह सूरी ने रेवोल्यूशनरी रिफॉर्म्स ला दिए। इसमें सबसे बड़ा रिफॉर्म ये था कि सिल्वर कॉइन का वेट क्या होगा ये तय कर लिया गया था। इनके अंडर 178 ग्राम्स का सिल्वर कॉइन इशू हुआ जिसको रुपया कहा जाने लगा। फाइनली इंडिया में पैसा, सिक्का, इसका वेट क्या होगा, इसका आकार क्या होगा, इसमें यूनिफॉर्मिटी आने लगी। और ये सिस्टम इतना बढ़िया तरीके से कैरी फॉरवर्ड किया गया कि यही सिस्टम मुगल एम्पायर ने यूज किया। मुगल एम्पायर ने रफली 300 साल तक भारत पे राज किया था। इन लोगों ने भी शेरशाह सूरी का जो आइडिया था चुपचाप कॉपी किया, सेम टाइप के जो कॉइन्स थे इंडिया में यूज किए। उसके बाद जब अंग्रेज आए, जब British East India Company India में बस गई, तब भी इन लोगों ने इंडियन करेंसी का नाम चेंज नहीं किया। इन्होंने यहाँ पर देखा कि रुपया ही कह रहे हैं यहाँ पर सब लोग, तो इन लोगों ने भी इंडियन करेंसी को रुपया ही बुलाया। एंड स्लोली Rupee, जो Rupee आज के समय हम यूज करते हैं, this became the currency of India. Of course मुझको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा कि जो पेपर करेंसी का सिस्टम है ये ब्रिटिशर्स इंडिया में लाए थे। इससे पहले हमारे यहाँ जो भी करेंसी थी ये सिक्कों के फॉर्म में हुआ करती थी। ना अब कई लोग एज्यूम कर लेते हैं कि अच्छा सिंस ब्रिटिशर्स पेपर करेंसी लेके आए थे और इन्होंने इंडिया में पाउंड इंट्रोड्यूस नहीं किया, इंडिया की करेंसी इन्होंने Rupee ही रखी क्योंकि लोग यहाँ पर तब तक पैसे को Rupee ही या फिर रुपया ही बोलते थे। तो कुछ लोग एज्यूम कर लेते हैं कि इंडिया के आसपास के जो देश हैं, ये सेशल्स हो गया, मालदीव्स है, इंडोनेशिया है, ये लोग भी ब्रिटिश एम्पायर की वजह से ही अपनी करेंसी को Rupee बोलते हैं, जबकि this is not the case. अब इंडोनेशिया का आप एग्जाम्पल ले, इंडोनेशिया की करेंसी है रुपया। नाउ क्या इंडोनेशिया पर कभी ब्रिटिश एम्पायर ने राज किया था? आंसर है नहीं। इंडोनेशिया पे किसने राज किया था? नेदरलैंड्स ने। और नेदरलैंड्स ने कभी भी Rupee को यूज नहीं किया एज देयर करेंसी। जैसे ही इंडोनेशिया ने 1949 के आसपास नेदरलैंड से आज़ादी पा ली, पहला काम इन्होंने ये किया कि जो कॉलोनियल करेंसी नेदरलैंड्स के लोगों ने बना रखी थी इंडोनेशिया में, ये करेंसी हटाई और अपनी करेंसी इन्होंने खुद ही Rupee कर दी, क्योंकि इनका एक प्राचीन इतिहास रहा है। परहैप्स इसका यहाँ पर एक कनेक्शन रहा था चोला एम्पायर से, चोला एम्पायर का यहाँ पे कनेक्शन रहा होगा नॉर्दर्न एम्पायर से। बेसिकली इस पूरे रीजन ने एक टाइम पर पैसे को रुपया, Rupee बुलाना स्टार्ट कर दिया था और उसका इम्पैक्ट हम आज भी देख रहे हैं। या आप कह सकते हैं एक यूनिक कल्चरल एस्पेक्ट है साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया दोनों रीजन्स का। अब यहाँ पर आप कहोगे ठीक है पूरे रीजन में हम Rupee यूज़ करते हैं, बहुत अच्छी बात है, मगर एक देश यहाँ पर पीछे क्यों रह गया? बांग्लादेश को आप अगर देखें तो कल्चरली काफ़ी हद तक ये सिमिलर है पाकिस्तान इंडिया से, तो ये लोग भी Rupee क्यों नहीं यूज़ करते, ये लोग टका क्यों यूज़ करते हैं? देखो बांग्लापीडिया जो बांग्लादेश की खुद की एनसाइक्लोपीडिया है, वहां पर ये खुद कहते हैं कि जो ये वर्ड है ना टका, ये संस्कृत वर्ड टांका से आता है, जिसका मतलब भी सिल्वर कॉइन ही होता है। और एंशिएंट टाइम्स में काफी बार इंडिया के वेरियस पार्ट्स में हम टांका भी कहते थे कॉइन को। और even though rest of India में हमने काफी जगह Rupee यूज करना स्टार्ट कर दिया था, बंगाल में प्राइमरली ईस्ट बंगाल में देखा गया कि ये लोग अपनी करेंसी को काफी बार टका ही कहते थे। और जब बांग्लादेश एज ए कंट्री आज़ाद हुआ पाकिस्तान से टूटकर, तो इन्होंने इंश्योर किया कि ये बिल्कुल अपनी बंगाली रूट्स पे जाएंगे, बंगाली एज ए लैंग्वेज को प्रमोट किया जाएगा और इवन अपनी करेंसी को ये पाकिस्तानी Rupee नहीं बुलाएंगे, ये Rupee वर्ड का यूज़ नहीं करेंगे, ये लोग अब टका बुलाएंगे। तो जो 1971 वॉर थी उसका बहुत ही बड़ा इंपैक्ट था बांग्लादेश के निर्णय पर। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा इस वीडियो के अंत में, जो इस क्वेश्चन का आंसर करेगा विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उसके आंसर को हार्ट दे दूं और सही आंसर को पिन भी कर दूं कमेंट सेक्शन में, ताकि बाकी लोग भी देख पाएं। ऑफ कोर्स जो कमेंट होगी उसको ही पिन कर दूंगा मैं यहाँ पर। तो क्वेश्चन ये है कि जो एक Rupee का नोट होता है, ये इशू करने की पावर किसको दी गई है? ये है यहाँ पे आपकी option, Reserve Bank of India, Commercial Bank, Ministry of Finance को, या फिर सिर्फ केंद्र सरकार को ही। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं आपको दूंगा नहीं, बाकी जो लोग सही आंसर कर रहे होंगे उनकी कमेंट को हार्ट दे दूंगा ताकि आप लोग समझ पाएं कि सही आंसर यहाँ पर क्या है। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, NEET, IIT, JEE, simply जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको लिंक मिलेंगे एग्जाम्स के और यहाँ पे Unacademy के कोर्सेज आप कर सकते हैं purchase with a flat ten percent discount. तो फॉर एग्जांपल लेट्स से आपको प्रिपेयर करना है बैंक एग्जाम के लिए, तो क्लिक करिए यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं bank exam course for a flat ten percent discount. अगर आप 24 महीने का कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो रेट आपको दिख रहा है three seventy five rupees per month, ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए P D ten and the prices will just start falling. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.